जी पंडित जी, लेकिन ये जो नरेंद्र मोदी के मार्ग में जो लालकृष्ण आडवाणी जैसा दबंग और दिग्गज नेता जो है वो रोड़ा बनकर उभर कर सामने आए, वो क्यों रोड़ा बने? क्या ऐसे कुंडली में दोष है?
दे, देखिए, ऐसा है कि एक व्यक्ति का एक स्वार्थ होता है।
जी।
लालकृष्ण आडवाणी ऐसा कह लीजिए कि भूतपूर्व उप प्रधानमंत्री भी रहे हैं, तो हर आदमी की एक अपनी इच्छा होती है।
जी।
राजेश जी, यहाँ एक बात समझ लेनी बहुत जरूरी है कि पंचतंत्र का एक श्लोक है, जीर्यन्ते कृष्णा जीर्यन्ते, जीर्यन्ते बाला जीर्यन्ते दंता जीर्यन्ते कंठा जीर्यन्ते चक्षु, यानी आंखों से दिखना बंद हो जाता है, नाक से सूंघना बंद हो जाता है, गले से बोलना बंद हो जाता है, सब कुछ जीर्ण हो जाता है। ना जीर्यन्ते तृष्णा तृष्णाय तरुणा, तृष्णा तरुण रहती है। तो उसमें आडवाणी साहब का कोई कसूर नहीं है, उनकी तृष्णा थी जो उनके बीच में, नरेंद्र भाई मोदी के बीच में आ रही थी। इसलिए आज नहीं तो कल कुंडली के हिसाब से, आडवाणी साहब की कुंडली का भी मैंने अध्ययन किया है, कुंडली के हिसाब से हो सकता है एक सप्ताह के अंदर अंदर आडवाणी साहब जो है एक नया रोड़ा उनके नरेंद्र भाई मोदी के जीवन में अटकाएं। हो सकता है भारतीय जनता पार्टी के सब पदों से इस्तीफा दे दें।